दोस्तों, अगर आप सस्ते रेंज में एक वायरलेस पोर्टेबल bluetoothspeaker लेने की सोच रहे हो तो आज मैं लेके आया हूं मात्र तीन सौ रुपए की कीमत में मिलने वाला जबरदस्त साउंड के साथ आने वाला एमजे का एक वायरलेस पोर्टेबल स्पीकर, जिसकी करेंगे हम अनबॉक्सिंग और देखेंगे साउंड इसका कैसा है, बिल्ड क्वालिटी कैसी है और कैसा रहता है ये bluetoothspeaker आपके लिए। तो बॉक्स पैकिंग देख सकते हैं, काफी छोटा सा ये बॉक्स है ब्लू कलर का, जिस पर आपको एमजे की ब्रांडिंग और मॉडल नेम स्पीकर यहां पर बनाया गया है और इसमें आपको चार घंटे का प्लेबैक टाइम मिल जाता है, long lasting battery, FM radio support, true wireless support आपको इसमें मिलता है। साथ में मेमोरी कार्ड भी इस पर आप लगा सकते हैं और इस पर आपको डिस्को एलईडी लाइट भी मिल जाती है, जो कि यहां पर आप जलते हुए देख सकते हैं। बैक साइड में भी कुछ हेडलाइन फीचर्स लिखे गए हैं, जैसे कि यहां पर मॉडल नेम मेंशन किया गया है, वर्किंग रेंज यहां पर दस मीटर दूर तक ये कैच करेगा और इसके अलावा चार घंटे का आपको प्लेबैक टाइम देगा और बारह सौ एम एच की बैटरी भी यहां पर मेंशन की गई है। अलग अलग कलर वेरिएंट में आपको ये मिलता है, यहां पर मेंशन किए हुए हैं। तो चलिए दोस्तों, अब इस बॉक्स को हम फटाफट से ओपन करें तो अंदर आपको एक माइक्रो यूएसबी केबल मिल जाती है, एक छोटी सी, और इसके बाद आपको ये पोर्टेबल स्पीकर नजर आएगा। देख सकते हैं यहाँ पर आप इसे हाथ में काफी अच्छे से कैरी कर सकते हैं और पॉकेट में भी रख सकते हैं, हालांकि काफी ज्यादा मोटा भी है ये। और इस पर आपको एक एमजे की ब्रांडिंग लगी हुई दिखती है, ये खाली स्टिकर यहाँ पर चिपकाया जाता है, ये देख सकते हैं, इसे आप निकाल भी सकते हैं। इसे हम अगेन लगा देते हैं और ये यहाँ पर जाली देख सकते हैं, ब्लू कलर वाला है ये। और इसके अलावा बिल्ड क्वालिटी जो बॉडी है इसकी मुझे काफी मजबूत लगी, ये आप यहाँ पर देख सकते हैं। और ऊपर आपको एक गैप नजर आ रहा होगा जिसमें आप मोबाइल को स्टैंड कर सकते हैं। ये देखिए कुछ इस तरह से आपका जो मोबाइल है वो स्टैंड हो जाएगा और यहाँ से ये इस पर आपको साउंड सुनने को मिल जाएगा। तो काफी अच्छा लगा मुझे ये। इसके अलावा आपको ऊपर वॉल्यूम रॉकर्स मिल जाते हैं, प्लस माइनस की दी गई है, साथ में जो एलईडी लाइट है उसके लिए आपको अलग से की दी गई है। यहाँ पर आपको एक बार स्टार्ट करके बैक साइड में दिखा देते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं एक यूएसबी, अगर आप पेन ड्राइव यूज कर रहे हैं तो पेन ड्राइव इस पर लगा सकते हैं। साथ ही मेमोरी कार्ड अगर आप यूज करते हो तो मेमोरी कार्ड लगाने का स्लॉट भी यहाँ पर दिया गया है। यहाँ पर आपको चार्जिंग पोर्ट और ये रही इसके ऑन और ऑफ की। जल्दी से इसे ऑन कर देते हैं और जैसे ही आप ऑन करेंगे तो इसने हमारा स्वागत कर लिया और ये खुद ऑटोमेटिक ब्लूटूथ मोड पर चला गया है।
Welcome to MZ Music World. Bluetooth mode.
इस पर अगर हम जैसी मेमोरी कार्ड लगाएंगे तो वो मेमोरी कार्ड को सीधे कैच कर लेगा। इसके अलावा आपको यहाँ पर एलईडी लाइट बंद करके भी दिखा देते हैं। तो ये जो ऊपर की है फर्स्ट वाली एलईडी लाइट वाली, और इसे आपको कुछ देर प्रेस करना है, उसके बाद जो आपकी एलईडी लाइट है वो बंद हो जाएगी और बैटरी थोड़ा सा लंबा चलेगी। तो हम इसे अगेन ओपन कर लेते हैं कुछ देर बाद और काफ़ी कलरफुल एलईडी लाइट्स आपको मिल जाती है। अगर रूम में अंधेरा रहा तो काफ़ी ज़्यादा इसकी शाइनिंग आपको देखने को मिल जाएगी। इसके बाद यहाँ पर आपको मेन्यू की दी गई है। दोस्तों अब हमें इसे कनेक्ट करना पड़ेगा अपने स्मार्टफोन से। तो स्मार्टफोन आजकल हर किसी के पास तो रहता ही है। तो दोस्तों हमें जाना है सीधे ब्लूटूथ में। तो ब्लूटूथ में जाते ही आपको यहाँ पर काफी सारे नाम नजर आ रहे होंगे और इसका नाम है M four M412SP। तो यहाँ पर ऑलरेडी कनेक्ट हो रखे हैं, तो इन्हें मैं यहाँ पर डिस्कनेक्ट करूँगा सबसे पहले। और ये देखिए जैसे ही यहाँ पर दो कर रखे हैं मैंने कनेक्ट, तो इन दोनों को हम यहाँ से, और अब यहाँ पर हम नीचे जो आएगा उसी कनेक्ट करेंगे।
Disconnected. Disconnected.
तो फर्स्ट नंबर पे जो आया, देखते हैं कौन सा कनेक्ट होता है इन सभी में से। तो देखते हैं, और ये सबसे नज़दीक है, तो क्या लगता है कौन सा होगा?
Connected.
अरे वाह, सबसे नज़दीक वाला ही कनेक्ट हुआ है। तो दोस्तों अब हमारा जो bluetoothspeaker है वो मोबाइल से कनेक्ट हो चुका है और अब है देरी म्यूजिक सुनने की। दोस्तों अगर आप YouTube videos बनाते हो तो दोस्तों आपको एक बात कहना चाहूंगा कि आप कहीं भी YouTube पे सर्च करके फ्री म्यूजिक को डाउनलोड ना करें और ना ही उस म्यूजिक का यूज करें, चाहे वो NCS music ही क्यों ना हो। ऐसा इसलिए कह रहा हूं दोस्तों क्योंकि मैं वीडियो पहले ही कंप्लीट कर चुका था, लेकिन मुझे यहाँ पर फिर से बनानी पड़ रही है क्योंकि मुझे कॉपीराइट क्लेम आ चुका था। और आजकल YouTube studio में पहले ही बता देता है कि यहाँ पर आपको कॉपीराइट क्लेम आ गया है। तो मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आप YouTube library से जो भी म्यूजिक आपको पसंद आता है उसी को डाउनलोड करें और उसी को यूज करें। चाहे आपको YouTube पर कॉपीराइट फ्री म्यूजिक लिखा हुआ दिख जाए, लेकिन दोस्तों उसका यूज ना करें। तो दोस्तों हम यहाँ पर साउंड टेस्ट करने वाले थे, तो मैंने अभी YouTube library से म्यूजिक डाउनलोड कर लिया है और अब आपको सुनाने जा रहा हूँ इसका साउंड। तो दोस्तों अब मैं माइक को स्पीकर के करीब ले जाऊंगा, ज्यादा करीब भी नहीं क्योंकि काफी ज्यादा नॉइज आ जाता है, इसीलिए थोड़ा सा दूरी रखेंगे हम। तो यहाँ पर हम माइक को रख लेते हैं और अब हम म्यूजिक को प्ले करेंगे। एक बार साउंड सबसे कम कर लेते हैं और धीरे धीरे बढ़ाते हैं साउंड को। तो फ्रेंड्स जैसा कि आपने देखा कि साउंड काफी लाउड सुनाई दे रहा है, बहुत ही ज्यादा लाउड। अगर आप आउटडोर भी अगर पिकनिक या कहीं बाहर घूमते हो और उस टाइम भी अगर म्यूजिक सुनते हो तो काफी ज्यादा लाउड और बेस भी काफी तगड़ा आपको मिल जाता है। मात्र तीन सौ रुपए के अंदर ये स्पीकर मुझे काफी कमाल का लगा। स्पीकर में आपको चार घंटे की बैटरी बैकअप दिया गया है। और अगर आप कहीं आउटडोर पिकनिक या फिर ऐसे ही घूमने जाते हैं और अगर आप बोर हो रहे हो और म्यूजिक सुनना चाहते हैं तो काफी बढ़िया साउंड आपको इसका मिल जाता है। ये स्पीकर तीन सौ रुपए का काफी अच्छा लगा, बिल्ड क्वालिटी काफी अच्छी है, साइज में काफी छोटा है लेकिन थोड़ा सा वेट ज्यादा आपको फील होगा। इसके अलावा बारह सौ एम एच की बैटरी भी आपको इस पर मिल जाती है। तो फ्रेंड्स आप कमेंट बॉक्स में बताइए ये स्पीकर आपको कैसा लगा तीन सौ रुपए के अंदर।
आशा करता हूं आपको वीडियो पसंद आई होगी और अगर आप ऐसी वीडियो भी चाहते हैं मेरे चैनल पर कंपैरिजन के अलावा तो मैं यहां पर आपके लिए ऐसी वीडियोस भी जरूर लाऊंगा। बस आप चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक जरूर कर दें। तो फ्रेंड्स मिलते हैं अगली वीडियो में अगली अनबॉक्सिंग के साथ, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।